नमस्कार में उरीनु अगरवाल आप देख रहे हैं SKP Live News इस वक्त हम मौझूदे आथर रोड पर आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो यह होल सेल मंडी जो है सबजी की वो आपको दिखाई दे रही है जो व्यापारी जो बस स्टेंड छेत्र में या इद्वरदर अपनी आपको पूर्व में जो खाबर दिखाई थी उसमें सोशल डिस्टेंसिंग की दज्या ओड रही थी लोग जो है मास्क लगाए हुए नहीं थे भीड भार भारा नजा रहा था कोरोना संक्रमन को दावत दे रहे थे लेकिन आज आथर रोड पर आप देख सकते हैं कि सभी व दूरी बनाए हुए हैं दो गज की दूरी बनाए और व्यापारी जो हैं यहां पर होल सेल माल बेच रहे हैं सब्जी मंडी लगा रहे हैं और जो रहा के वह भी आकर आप आटो रिक्षा अगरा देख सकते हैं उसे आ रहे हैं और अपने जो भी उनकी जर्रोतों का सामाने वो लेकर जा रहे हैं यहां से यह बहुत अच्छी खबर एधार के लिए सुखत खबर है कि व्यापारी जो हैं सिटी मजिस्ट्रेट के दिये वे निर्देशों का पूर्णत अक्षर सह पालन कर रहे हैं मैं उरेणू अगरवाल आप देख रहे हैं स्केपी लाइव न्यू कर दो दॉन सायासों कोशों को हरे अर्फिस्टों आप के याई। कि अंदर पिना कमिशन की मंदी चालू करिए जिसमें आलू, लसन, प्याज और बटले पे किसान से किसी प्रकार का को कमिशन नहीं लिया जाएगा किसान की सेवा की जाएगी इसमें दिनेश चंदेल पर्चु के दिनेवाईजीम साफ से मिले थे, उन्होंने कहा जो व्यापारी अथर में जाके अपना व्यापार करना चाहते हैं, वो यहाँ आके व्यापार संचालन कर सकते हैं, तो हम कल से मंदी संचालन यहाँ कर रहे हैं इसमें कोन व्यापारी आ रहे हैं कोन किसान आने किस तरह का इमा किसान तो सभी दूर के आ रहे हैं और व्यापारी 20 व्यापारी हमारे साथ है जो यहां आके व्यापार कर रहा है बाकि आप देखी रहे हैं किसान तो सीटी में व्यापार करने में और यहां व्यापार करने में यहां व्यापार करने से क्या राम है आपका अम्बाराम परमार्टी से यह जो सब्जी मंडी आई हैं क्या फर्क बड़ेगा बहुत बड़ी आए यहां पर सब्जी मंडी क्यों बड़ी आए अच्छी है यूं मतलब भार के बार कोई दिक्कत नहीं गाड़े कहीं भी खड़ी कर दो लोगों को फायदा होगा आपको किसान को फायदा होगा माल इदर लाएंगे सब भार के बार बड़ी मंडी बड़ने की संभाव नहीं है हाँ बड़ी मंडी